हेलो गाइस, वेलकम है आपका। jkssb ने एक ट्वीट किया है एक घंटे पहले, यहाँ पर उन्होंने बोला है 142 कैंडिडेट्स का यहाँ पर सीबीटी होने वाला था आज, जो कि होना था JKIT institute of technology Jammu में। तो वहाँ पर जो है कोई सर्वर प्रॉब्लम हो गई थी, टेक्निकल इशू हुआ था, तो उस वजह से जो है 142 कैंडिडेट्स का यहाँ पर आज सीबीटी नहीं होगा। तो उनको बोला गया आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तो आपका जो है रिशेड्यूल हो जाएगा ये सीबीटी और जो है फ्रेश डेट्स आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा जल्दी, ठीक है। तो ये जो 142 कैंडिडेट्स हैं उनको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका जो है सीबीटी होगा अलग से होगा, आपकी डेट्स अलग से आएंगी, ठीक है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो शिफ्ट आज होने हैं उनको जो है अच्छे से यहाँ पर इन्होंने बोला है कि कोई हिंड्रेंस क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, बाकी जो शिफ्ट है वो आराम से चलने दें, ठीक है। तो ये जो 142 कैंडिडेट्स है जिनका आज यहाँ पर सीबीटी होना था उनकी डेट्स अलग से आएंगी। ये था एक अपडेट। और दूसरा जो है यहाँ पर आपने देखा होगा ये jkssb जो भी अब एग्ज़ाम होने होंगे यहाँ पर उनका जो है यहाँ पर परसेंट equipercentile method जो है वो लागू होगा, ठीक है। तो काफ़ी सारे बच्चों को यहाँ पर equipercentile method का के बारे में कोई जानकारी नहीं होगी क्या चीज़ है, तो मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में बता दूँ थोड़ा सा, ताकि आपको जो है पता लगे। ये सबको पता होना चाहिए equipercentile method होता क्या है। तो आपने जो है पहले सुना होगा परसेंटेज मेथड, तो आपको पता ही होगा, ठीक है। उसमें जो है होता है obtained marks divide by number of जो है टोटल नंबर ऑफ मार्क्स जो होते हैं इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो उससे जो है आपकी परसेंटेज निकलती है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके जो है 90 मार्क्स आए आउट ऑफ हंड्रेड, ठीक है, तो आपका जो है यहाँ पर नाइन्टी परसेंट बन जाता है, ठीक है। तो ये होता है परसेंटेज मेथड। अभी जो है इन्होंने बोला हम परसेंटाइल यहाँ पर मेथड यूज़ करने वाले हैं, तो बच्चे यहाँ पर बहुत कंफ्यूज है कि ये Percentile method होता क्या है। तो ये बहुत इजी मेथड होता है। इसमें जो क्या होता है यहाँ पर जो है जो बैचेस में यहाँ पर शिफ्ट्स में जो एग्ज़ाम होता है तो काफ़ी सारे बच्चे अपीयर होते हैं। तो कुछ शिफ्ट में जो है यहाँ पर पेपर टफ आता है, किसी में जो है पेपर ईजी आता है, ठीक है। तो फिर उसको जो है इक्वल बनाने के लिए यहाँ पर ये मेथड यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर जो है परसेंटेज मेथड जो होता है वो इंडिविजुअल लेवल पर जो है कैलकुलेट किया जाता है, और ये जो Percentile method होता है, ठीक है, Percentile method, इसको जो है कलेक्टिव यहाँ पर यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसका एक फार्मूला होता है। फार्मूला क्या है इसमें, number of candidates behind you, ठीक है। अब मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आपको ये समझ थोड़ा समझना होगा, ठीक है। Number of candidates behind you divided by total number of candidates, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। तो यहाँ पर मान लीजिए हम एक यहाँ पर एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पर मान लीजिए एक शिफ्ट में जो है हंड्रेड बच्चे थे, इस शिफ्ट में जो है हंड्रेड बच्चे थे और जो है आपने जो है टॉप यहाँ पर स्कोर किया, मान लीजिए नाइन्टी पर नाइन्टी जो है आपने स्कोर किया यहाँ पर उस शिफ्ट में जो है, ठीक है। तो यहाँ पर जो फार्मूला के हिसाब से बनेगा, टोटल जो है हंड्रेड बच्चे थे इस शिफ्ट में और इसमें आप भी इंक्लूड थे, तो इसमें जो है number of candidates behind you हो गए नाइन्टी नाइन, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, ठीक है, वो करेंगे तो ये हंड्रेड हंड्रेड कट हो जाएगा, तो आपका जो यहाँ पर जो परसेंटाइल बनेगा वो नाइन्टी नाइन परसेंट बनेगा, ठीक है। तो ये जो है percentile score बन गया आपका 99 परसेंट, ठीक है। तो आपने यहाँ पर अडॉप्ट कितना, मतलब स्कोर कितना किया था 90, तो आपका यहाँ पर जो है फाइनल जो बना 99 परसेंटाइल बना, ठीक है, मतलब आपने यहाँ पर टॉप किया। तो दूसरा हम यहाँ पर देख लेते हैं, फॉर एग्जांपल अगर किसी ने यहाँ पर सेवेंटी स्कोर किया, ठीक है, बच्चे यहाँ पर हंड्रेड थे शिफ्ट में, तो आ, ये जो सेवेंटी आपने स्कोर किया, आपके पीछे जो है मान लीजिए यहाँ पर नाइन्टी बच्चे थे, ठीक है, तो यहाँ पर जो फार्मूला बनेगा वो ninety divided by hundred into hundred, तो यहाँ पर जो है ये नाइन्टी परसेंटाइल आपका बन गया, ठीक है। तो इस हिसाब से जो है आपकी फिर रैंक यहाँ पर बन बन जाती है, जैसे नाइन्टी नाइन परसेंटाइल किसी का बन गया, नाइन्टी परसेंट नाइन्टी परसेंटाइल किसी का बन गया, तो इस हिसाब से जो है फिर आपका जो है ये स्कोर बनता है, ठीक है। मान लीजिए ये एक शिफ्ट में बन गया, तो दूसरे शिफ्ट में जो है मान लीजिए पेपर जो है टफ आया था, ठीक है, तो इसमें जो कैंडिडेट था जिसने टॉप किया उसने जो है फिफ्टी यहाँ पर अडॉप्ट किए, ठीक है, उसको जो है जो टॉप मार्क्स थे वो फिफ्टी थे। तो जब हम उसका परसेंटाइल यहाँ पर मेथड लगाएंगे तो उसमें मान लीजिए ये इसमें भी जो है इस शिफ्ट में हंड्रेड बच्चे थे और जो है इसने टॉप किया तो इसके पीछे जो बच्चे हैं वो नाइन्टी नाइन हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर हम जब ये फार्मूला लगाएंगे परसेंटाइल वाली फार्मूला, तो इसमें जो है total number of candidates behind you, तो आपने टॉप किया तो आपके पीछे कितने हो गए नाइन्टी नाइन, ठीक है। टोटल बच्चे कितने थे वो हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ पर हम हंड्रेड हंड्रेड कट करेंगे तो आपका भी जो है यहाँ पर इस शिफ्ट में नाइन्टी नाइन परसेंट जो है ये परसेंटाइल बन गया, ठीक है। तो इस बच्चे ने जो है कैंडिडेट ने जो है यहाँ पर 99 परसेंटाइल इसका बन गया, तो इसने इस शिफ्ट में टॉप किया। तो इस हिसाब से जो है ये Percentile method बन जाता है। तो अब बच्चे बोलेंगे इसने जो है 50 ही स्कोर किया था तो इसका जो है 99 कैसे बन गया, मतलब जब बच्चे जब फाइनल स्कोर आता है तो फिर बच्चे ऐसा पूछते हैं, ठीक है। तो इन्होंने जो है इसमें बोला है कि जो रॉ स्कोर होगा वो बच यहाँ पर नहीं शो किया जाएगा, इस आपको जो है यहाँ पर परसेंटाइल जो स्कोर बनेगा वही शो किया जाएगा, ठीक है। तो I hope यहाँ पर आपको जो है Percentile method समझ आ गया होगा। ये बहुत ईजी है, इसमें बस एक फार्मूला लगती है। यहाँ पर जो है ये कलेक्टिव यहाँ पर कैलकुलेट किया जाता है, मतलब यहाँ पर देखा जा जाता है कि कितने बच्चे यहाँ पर टेस्ट में अपीयर हुए थे।
और आपका जो है रैंक कितना था, ठीक है, आपके पीछे बच्चे कितने थे, तो उस हिसाब से जो है यहाँ पर परसेंटाइल जो स्कोर बन जाता है वो जो है कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। मैं एक बार और आपको समझाता हूँ यहाँ पर एग्जांपल देके, आपको जो है कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। मैं एक और एग्जांपल यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखाऊंगा ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, कुछ बच्चों को शायद समझ नहीं आया होगा अभी भी, तो एक और बार मैं जो है आपको समझाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पर आपका जो है यहाँ पर सीबीटी हो गया, ठीक है। सीबीटी में जो है मान लीजिए यहाँ पर वन हंड्रेड बच्चे थे और आपने जो है यहाँ पर टॉप किया, आपने 80 स्कोर किया, ठीक है। 80 मार्क्स आपके थे, मतलब 80 क्वेश्चंस आपके ठीक थे, मतलब एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। तो टॉप आपने किया, तो यहाँ पर जब हम फार्मूला लगाते हैं तो उसमें जो है यहाँ पर number of candidates behind you, ठीक है। तो टोटल नंबर जो कैंडिडेट्स थे शिफ्ट में जो वो थे हंड्रेड और आपके पीछे जो है वो 99 हो गए, ठीक है। फिर यहाँ पर जो है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है वो 100 हो गए, मल्टीप्लाइड बाई 100, ठीक है। ये इसका परसेंटाइल का जो है फार्मूला बन जाता है। तो हंड्रेड हंड्रेड यहाँ पर कट हो जाएगा तो आपका जो है यहाँ पर 99 परसेंटाइल बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 80 जो आपका है ये नहीं देखा जाएगा परसेंटाइल में, आपका जो है percentile score क्या बन जाता है, आपके पीछे कितने जो है बच्चे हैं, कैंडिडेट्स हैं, वो मैटर करता है, ठीक है। तो इस हिसाब से जो है आपने टॉप किया तो आपका 99 परसेंटाइल बन गया, ठीक है। तो आपके शिफ्ट में जो है पेपर इजी था तो आपका जो है 99 परसेंटाइल बन गया, ठीक है। अब मान लीजिए दूसरा शिफ्ट था, उसमें जो है पेपर थोड़ा टफ आया था, ठीक है। तो पेपर टफ आने की वजह से जो है आपने 50 क्वेश्चंस ठीक किए मान लीजिए 100 में से, तो आपके 50 यहाँ पर आपका स्कोर है, तो आपने उस शिफ्ट में जो है टॉप किया है, ठीक है। मतलब आपके सबसे ज़्यादा मार्क्स आपके हैं 50, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर फार्मूला लगाएंगे तो उसमें जो है यहाँ पर क्या होता है, total number of candidates behind you, मान लीजिए हंड्रेड थे तो आपके पीछे जो है आपने टॉप किया तो आपके पीछे नाइन्टी नाइन हो गए, divide by total number of candidates वो हंड्रेड हो गए, ठीक है। शिफ्ट में हंड्रेड बचे थे, मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, ठीक है। तो जब ये हंड्रेड हंड्रेड कट हो जाएगा तो आपका भी जो है यहाँ पर नाइन्टी नाइन परसेंटाइल बन गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पेपर टफ आया था तो आपका भी जो है यहाँ पर नाइन्टी नाइन परसेंटाइल बन गया। तो पहले शिफ्ट में जो है पेपर थोड़ा इजी था तो उसमें जो है उसने 80 स्कोर किया था, उसका भी जो है यहाँ पर 99 परसेंटाइल बन गया। तो ऐसे जो है ये कैलकुलेट किया जाता है ताकि जो है इजी पेपर या टफ पेपर हो उसमें जो है बच्चों को ज़्यादा नुकसान ना हो, तो इसलिए जो है ये Percentile method यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी सारे जो है अभी जो Exams होते हैं जैसे I B I B P S exam होता है उसमें भी जो है ये यूज़ होता है, काफ़ी सारे जो है Exams में यूज़ होता है, ठीक है। तो अभी जो है jkssb ने भी ये अडॉप्ट किया है।
तो अब से जो है यही Percentile method यूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो इसमें जो है आपको कंफ्यूज नहीं होना है। I hope कि आपको अब ये समझ आ गया होगा। इसमें बस एक फार्मूला लगती है, बहुत काफ़ी इजी है, ठीक है। तो अगर अभी भी आपको कोई कन्फ्यूजन है आप कमेंट कर सकते हैं या फिर मेरे Instagram आईडी पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको वो समझाऊंगा, ठीक है, क्या Percentile method kya hai। अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है, I hope कि आपको जो है इस वीडियो से अब क्लियर हो गया होगा Percentile method kya hai। तो आज के लिए बस रखते हैं इतना ही। Thank you so much and take care.